नमस्कार दर्शकों, आप सभी का स्वागत है। मैं हूं Acharyaaekdev. आप सब कैसे हैं? मुझे आशा है आप लोग कुशल मंगल से होंगे, स्वस्थ होंगे, प्रसन्न होंगे, मस्त होंगे। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए और वीडियो को स्किप करके ना देखें और कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य कमेंट करें। आज हम बात कर रहे हैं मकर संक्रांति के दिन आपको क्या करना चाहिए और ये पूरे राशि के अनुसार मेष राशि से लेकर के मीन राशि तक का सभी को राशि के अनुसार जो उपाय बताऊंगा उसको अवश्य करें। इससे जो आप करेंगे उससे लाभ तो होगा ही होगा, साथ में आपका पितरों का भी आशीर्वाद मिलेगा। मकर संक्रांति के दिन जरूर करें नियमों का पालन, जीवन में आएगी सुख और समृद्धि। सनातन धर्म में मकर संक्रांति के पर्व को विशेष महत्व दिया जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार मकर संक्रांति पर्व के दिन पूजा पाठ, स्नान, दान इत्यादि कार्य करने से विशेष लाभ प्राप्ति होती है। वैदिक पंचांग के अनुसार वर्ष 2024 में मकर संक्रांति पर्व 15 जनवरी दिन सोमवार के दिन मनाया जाएगा। इस विशेष दिन पर कई शुभ मुहूर्त का निर्माण हो रहा है, जिसमें पूजा पाठ करने से, से साधक को लाभ प्राप्त होगा। मकर संक्रांति के दिन व्यक्ति को कुछ विशेष नियमों का भी पालन का, का ध्यान रखना चाहिए। आइए जानते हैं मकर संक्रांति के पर्व से जुड़े कुछ विशेष नियमों का। मकर संक्रांति 2024 शुभ मुहूर्त वैदिक पंचांग के अनुसार मकर संक्रांति का पर्व वर्ष 2024 में 15 जनवरी 2024 दिन सोमवार के दिन मनाया जाएगा। इस विशेष दिन पर पुण्यकाल सुबह सात बज के पंद्रह मिनट से लेके संध्या पाँच बज के चौवालीस मिनट तक रहेगा और महापुण्य काल जो है वह सुबह के सात बज के पंद्रह मिनट से सुबह के नौ बजे तक शुभ मुहूर्त रहेगा। इस विशेष दिन पर मकर संक्रांति का क्षण दोपहर दो बज के पंच दो बज के पचपन मिनट रहेगा। इस विशेष दिन पर रवि रवि योग रहेगा और शुभ जो टाइम है वो सुबह के सात बजे बज के पंद्रह मिनट से सुबह आठ बज के सात मिनट तक रहेगा। मकर संक्रांति के दिन इन बातों का रखे विशेष ध्यान। शास्त्रों में बताया गया है कि मकर संक्रांति के दिन अगर पवित्र स्नान का विशेष महत्व है, इसीलिए इस दिन गंगा, जमुना, नर्मदा, गोमती नदी का स्नान, प्रयागराज प्रयागराज हरिद्वार का स्नान, सरयू का स्नान अति उत्तम, काशी के विश्वनाथ में स्नान करना और गंगा नदी में स्नान करें। अगर आप वहां नहीं जा सकते हैं तो आप अपने घर में ही सूर्य उदय से पूर्व आप अपने बाल्टी में गंगा जल डाल करके उसमें जल भर करके आप नहा सकते हैं। इससे आपको बहुत लाभ मिलेगा। और चलते हैं अब जो है इसी अनुसार से अगर इस दिन आप पीपल के वृक्ष के पे जा कर के पीपल के वृक्ष अगर सात अनाज का आ, आप आटा बना कर, सात अनाज का आटा बना करके अगर उसका दीप, सात दीपक आप पीपल वृक्ष में अगर जलाते हैं तो इससे आपको अद्भुत लाभ मिलेगा। और साथ में जो है तीन आप सरसों तेल का जलाइए दीपक और दो आप घी का दीपक जलाएं और दो आप तिल का तेल का जलाएं। ऐसे में मकर संक्रांति के दिन गंगा स्नान करने के बाद ये सुख समृद्धि आएगा। और ये आपको जो दीपक वाली बात बताया हूँ इससे आपको अद्भुत लाभ मिलेगा। पूरे वर्ष आपको किसी भी प्रकार की समस्या चल रही तो उसमें आपको राहत मिलेगा। ऐसा है कि इस इसलिए सुबह जल्दी उठकर स्नान ध्यान करके सूर्य देव भुवन भास्कर को अर्घ जरूर दे। ऐसा करने से कर, <clears throat> करने के लिए साफ जल, गंगा जल का आप यूज करें। सूर्यदेव को अर्घ प्रदान करने से जीवन में सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। मकर संक्रांति के दिन तामसी भोजन का सेवन भूल कर भी नहीं करना चाहिए। साथ ही इस दिन व्यक्ति को दोपहर के समय दिन में सोना नहीं चाहिए। ऐसा करने से पूजा पाठ का फल नष्ट हो जाता है। मकर संक्रांति पर किस वस्तु का दान करने से जीवन के सभी कष्टों से मुक्ति मिल जाती है, जीवन के, के सुखों को बढ़ा बढ़ा जाता है। शास्त्र शास्त्रों के अनुसार इस दिन किया हुआ गया दान कभी भी समाप्त नहीं होता है। मकर संक्रांति के दिन वस्तु का दान करें। दान मकर संक्रांति पर किन चीज़ों का दान करने से मिलेगा लाभ? भगवान सूर्यदेव और शनि का आशीर्वाद मकर संक्रांति पर कुछ चीज़ों का दान करना काफ़ी शुभ माना जाता है। वैसे मकर संक्रांति के मुख्य रूप से तिल, गुड़ और खिचड़ी का दान करना चाहिए, परंतु इसके अलावा भी कुछ वस्तु ऐसी हैं जिसे दान करके आप सुखों की प्राप्ति कर सकते हैं। मकर संक्रांति के दिन खिचड़ी का दान अवश्य दान करना चाहिए, क्योंकि माना जाता है मकर संक्रांति के दिन खिचड़ी का दान करने से घर में सुख और समृद्धि आती है और शांति का वास होता है। इस दिन तिल और गुड़ का दान भी विशेष माना जाता है। इन दिनों इन चीज़ों का दान करने से मा, मान सम्मान धन लाभ होता है। इतना ही नहीं, किसी की कुंडली में यदि सूर्य और शनि खराब स्थिति में हो में हो तो इस दिन गुड़ और तिल का दान करने से इनकी स्थिति कुंडली में ठीक हो जाती। अगर ढैया अगर साढ़े साती चल रहा है तो उसमें भी आपको इस दान करने से आपको का दान करने से आपको बहुत लाभ मिलेगा। जिन लोगों पर शनि की साढ़े साती या ढैया का प्रभाव है, उन लोगों को मकर संक्रांति के दिन काले तिल तांबे के बर्तन में भरकर किसी निर्धन ब्राह्मण को दें, या तो किसी जरूरतमंद व्यक्ति को, या फिर किसी आप आश्रम में भी दान दे सकते हैं। मकर संक्रांति के दिन नमक का दान भी विशेष माना जाता है, इसीलिए नमक का दान अवश्य करें। यदि आप इस दिन नमक का दान करते हैं तो आपके सभी अनिष्टों का नाश हो जाता है, आपका बुरा वक्त भी टल जाता है। इसीलिए नमक का दान मकर संक्रांति के दिन शुभ माना जाता है। शिव पुराण के अनुसार मकर संक्रांति के दिन नए वस्त्र का दान अधिक शुभ माना जाता है। ऐसा करने से स्वास्थ्य हमेशा ठीक रहता है और यदि किसी प्रकार की कोई बीमारी भी है तो वस्त्रों का दान करने से वह ठीक हो जाता है। छठा, मकर संक्रांति के दिन घी का दान करना भी श्रेष्ठ फल प्राप्त होता है। अगर मकर संक्रांति के दिन घी का दान आप करते हैं, इससे बहुत अद्भुत लाभ प्राप्त होता है। माना जाता है कि घी का दान करने से शरीर को स्वस्थ स्वस्थ रखता है। इसके साथ ही माँ देवी महालक्ष्मी की, अष्टलक्ष्मी की कृपा भी प्राप्त होती है। अनाज का दान करने से सबसे अच्छा माना जाता है और यदि कोई व्यक्ति मकर संक्रांति के दिन सात प्रकार के अनाजों का दान किसी निर्धन व्यक्ति या ब्राह्मण को या किसी आश्रम में को दान करता है तो उसे अन्नपूर्णा देवी प्रसन्न होकर के उनके सभी कष्टों को दूर करते हैं। अब चलते हैं मैं राशि अनुसार उपाय मकर संक्रांति के। तो मेष राशि के लोगों को गुड़ और चिक्की तिल का लड्डू दान करना चाहिए। वृषभ राशि को, जातकों को, राशि के लोगों को सफ़ेद तिल का लड्डू और सफ़ेद तिल और चावल और दही दान करेंगे तो अति उत्तम लाभ मिलेगा। मिथुन राशि के जातकों को हरी मूंग की दाल और कंबल और सफ़ेद तिल और काली तिल की लड्डू में बना हुआ अगर आप दान करते हैं, इससे अद्भुत लाभ मिलेगा। कर्क राशि के लोगों के लिए चांदी और चावल, सफ़ेद वस्त्र और दही का दान करना अति उत्तम माना लाभ मिलेगा। सिंह राशि के जातकों को, लोगों को तांबे और सोने आ, सोने की मोती दान करने चाहिए और गुड़ और केले का दान करना और काली तिल का दान करना सिंह राशि वाले जातकों को अति उत्तम लाभ मिलेगा। कन्या राशि के लोगों को चावल और हरे मूंग और हरे रंग की कपड़ा और तिल की लड्डू दान करने से आपको अद्भुत लाभ मिलेगा। तुला राशि के जातकों को हीरे, चीनी, मिश्री, कंबल और सफ़ेद तिल की लड्डू और दही का दान करना आपके लिए अति उत्तम रहेगा। धनु राशि के जातकों को को व, वस्त्र और चावल और तिल और गुड़ और केले और हल्दी और केसर का दान करना धनु राशि के जातकों को अति सुंदर सुंदर लाभ मिलेगा। इससे आपका ज्ञान और धन की वृद्धि होगी और आपको मान सम्मान की प्राप्ति होगा और आत्मबल का बढ़ोतरी होगा। मकर राशि के लोगों को गुड़ और चावल और तिल का लड्डू और खिचड़ी दान करने से आपको अद्भुत लाभ मिलेगा। कुंभ राशि के जातकों के वो काला कपड़ा, काली उड़द और खिचड़ी। खिचड़ी का अर्थात है चावल और काले उड़द की दाल और हरी मूंग की दाल और उसमें जितने भी सामान होते हैं, नमक, तेल जो भी है, आप दान करें, इससे आपको अद्भुत लाभ मिलेगा। मीन राशि के जातकों के लिए रेशमी कपड़ा, चने की दाल, चावल, गुड़ और केसर हल्दी का दान करना आपके लिए अति उत्तम लाभदायक सिद्ध होगा। इसी के साथ मैं जो भी उपाय बताया हूँ, अगर आप ये उपाय करते हैं तो उससे आपको अद्भुत लाभ मिलेगा। सब प्रथम मकर संक्रांति के दिन आप सुबह सूर्योदय से पूर्व जल्दी आप उठे, स्नान आदि करके जा कर के आप अपने घरों के मंदिर में पूजा करें। उसके बाद जा कर के जो मैं सात आटे का दीपक बताया था, वो दीपक जा कर के तीन सरसों तेल का और तीन तिल का तेल का और दो घी का दीपक, या तो आप ऐसा भी कर सकते हैं, तीन सरसों तेल का और तीन काली तिल का और एक घी का दीपक आप जला दें। और जल में जो है थोड़ी सी पहले गंगा जल डालिए, फिर उसमें जल डालिए, फिर उसमें थोड़ी सी काली तिल डाल दे, गुड़ डाल दे, काली तिल और सफ़ेद तिल दोनों डाल दें और चावल डाल दें, थोड़ी सी घी डाल दें, थोड़ी सी हल्दी डाल दें और थोड़ी सी दही डाल दें। इससे आपको पीपल पे वृक्ष के नीचे जा कर के उनका अभिषेक कीजिए। परिक्रमा करते हुए आप जल डालिए। अगर वहाँ पे बैठ कर के दीपक जलाने के बाद अगर आप हनुमान चालीसा या सिद्धि कुंजिका का पाठ करते हैं और गुरु मंत्र का जाप करते हैं, इससे अद्भुत लाभ मिलेगा। उसके बाद आप शिव मंदिर में भी आप जाके करें पूजा और बेलपत्र जरूर चढ़ाना और वहाँ पे भी दूध से भी। तो इसका जो है आपको जो पूजा करेंगे वो तो लाभ मिलेगा मिलेगा, साथ में आपका पितरों का आशीर्वाद भी मिलेगा और एक वर्ष तक आपको अद्भुत लाभ मिलेगा, सारे समस्या का समाधान हो जाएगा। और इसी के साथ अपनी वाणी को यहीं पे विराम देता हूँ। चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को दबा के ऑल पे कर दीजिए और सक्षम हैं तो आप चैनल का मेंबरशिप ले लें, सुपर थैंक्स दे दें, कमेंट बॉक्स में राधे राधे कमेंट करें। इसी के साथ आप सभी का सभी को आज का दिन मंगलमय हो। स्वस्थ रहिए, प्रसन्न रहिए, मस्त रहिए, प्रेम से बोलिए राधे राधे राधे।